हेलो फ्रेंद्स वेलकूम बेक चैनल बिंदास हर्मन और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शेहनाज को और गिल के अपकमिंग प्रोजेक्ट के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो नीचे आपको जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है आप इसके उपर करो क्लिक और मेरे इस चैनल को कर लो सब्सक्राइब तो अब करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि शेहनाज को और गिल आपको देखने को मिलेगी as a host in dance reality show dance दिवाने पहले ये news भी आई थी कि सिदार्थ भी इस show को host करेंगे अब चलते हैं news number two की तरफ so news number two यह है जैसे कि आप सभी को पता है के सिदार शुक्ला का भी एक YouTube Channel है शेहनाज के बाई श्हबाज का भी यूट्वी चैनल है और अब शेहनाज गिल का भी YouTube Channel जल्द ही आने वाला है इस बात के बारे में खुद उनके बाई शहबाज ने यूट्यूब के उपर लाइव आके बताया है जब उनसे पूछा गया था कि सना का चैनल भी आप जल्दी खोलो तो उन्होंने कहा था कि शहनाज का भी यूट्यूब चैनल जल्द ही आने वाला है तो ये हो चुका है उनका सेकंड प्रोजेक्ट के वो अब यूट्यूब के उपर भी वीडियो से अप्लोड करेंगी तो जो शहनाज के फैन है उनके लिए ये काफी अच्छी ख़बर है विकाज अब उनको काफी न्यू न्यू अपडेट शहनाज के बारे में उनके यूट्यूब चैनल के उपर मिलती रहेंगी अब चलते हैं उनके प्रोजेक्ट नमबर 3 की तरफ जो ये है के अब आपको शहनाज को और गेल एक और वीडियो सॉंग में दिखाई देंगी उस वीडियो सॉंग का अभी टाइटल अभी तक कन्फर्म नहीं हो पाया है लेकिन मैं आपको बता दूँ के इसमें सिर्फ शहनाज होगी से दार्थ नहीं होगी सो अब चलते हैं प्रोजेक्ट नंबर 4 की तरफ सो जैसे के आप सभी को पता ही होगा के बिग बॉस 13 में तीन जोडियों काफी फेमस होई थी पारस एंड माहिरा की, सिदार्थ एंड सना की, आसिम एंड हिमाशी की तो जो नचबल ये 10 की टीम है, वो अब ये सोच रही है कि वो इन तीनों जोडियों को अप्रोच करेगी और उसके बाद ये देखा जाएगा कि कौन उनके ओफर को असेप्ट करता है और फाइनली हमें कौन उस शोव में देखने को मिलेगा ये तो टाइम ही बताएगा, लेकिन पार्स ने पिंक वीला को एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने काया कि अगर उनको अप्रोच किया गया तो वो माहिरा के साथ इस शोव को जरूर करेंगे तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आप किस जोड़ी को देखना चाहते हो नचबली ये 10 में तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दो और हमें कमेंट करके जरूर बताना कि अगली वीडियो में हमकी सेलिब्रिटी के अपकमिंग प्रोजेक्ट के बारे में बताएं और जाते जाते एक बार फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप प्लीस हमारे इस चैनल बिंदास हर्मन को सब्सक्राइब कर लें